हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। साथियों, सभी को dipawali की बहुत सारी शुभकामनाएं। सभी की dipawali मंगलमय हो। इसी के साथ साथियों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिएगा। गुरुदेव जितने भी उपाय बताते हैं आपको अपने इस चैनल से प्राप्त होते रहते हैं। बहुत से कमेंट्स ऐसे हैं जो Dhanteras का वीडियो देखा है, पूजन का या dipawali का पूजन का वीडियो देखा है, बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं बाद में पूजन सामग्री का क्या किया जाए। तो पूरा विषय इसी पर रहेगा, वीडियो इसी पर रहेगा, पूजन सामग्री का क्या करें। जी आप लोगों ने जितने दिन का पूजन किया है या आप लोग पूजन कर लेते हैं, पाँच दिवसीय पूजन जब आप कर लेते हैं तब आप जितने भी पूजन सामग्री आपने चढ़ाई है, जो dipawali के दिन आप पूजन करोगे, सारी जो पूजन सामग्री रहेगी जो आपने दोनों सिक्कों पर भी चढ़ाई है, कमल गट्टे हो गए, हल्दी की गांठ हो गई, अमरबेल के टुकड़े, अक्षत और पुष्प इत्यादि जो कुछ आप चढ़ा रहे हैं, उन सभी चढ़ी हुई सामग्री में से आप
dipawali की रात बारह से साढ़े बारह बजे के बीच में आपको यह कार्य करना है। एक लाल वस्त्र लेना है, मंदिर में जहाँ पूजा करी वहाँ उस वस्त्र को बिछाएं, हाथ जोड़ें,
कुबेर भंडारी का स्मरण करना है। कुबेर पोटली हम बना रहे हैं, धन वर्षा पोटली हम बना रहे हैं। हाथ जोड़ करके उनसे विनती करें कि स्थायी रूप से आप हमारी इस पोटली में निवास करें और हमारे घर में आप स्थायी रूप से विराजमान हो। ऐसा माता लक्ष्मी से, कुबेर भंडारी से विनती करते हुए थोड़े से कमल गट्टे, थोड़े से हल्दी की गांठ, अमरबेल के टुकड़े जो कभी भी धन संपदा को कम नहीं होने देते हैं, इसलिए अमरबेल के टुकड़े भी जरूर रखें। कुछ सिक्के जो या तो आपने dipawali की पूजन करी होगी उसमें से एक या दो सिक्का उठा लें। कुछ अक्षत के दाने, अगर आपने कोड़ी चढ़ाई है dipawali की पूजन में तो कोड़ी और गोमती चक्र, आप दो दो तीन तीन सामग्री सभी उठा करके पोटली बना लें। पोटली में आप लाल कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। पीले रंग की पोटली बाज़ारों में मिलती है, लाल पोटली मिलती है, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पोटली बना करके आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए। बारह से साढ़े बारह बजे के बीच में रात्रि को ये हो गई आपकी धनवर्षा पोटली। अब बाकी सामग्री का क्या किया जाए? जब आपके पांचों दिवस की पूजन हो जाए या आपने जितने दिवस की पूजन करी है आपकी हो जाए, सारी पूजन हो गई, पोटली भी आपने बना ली, उसके बाद जो सामग्री बचती है उसको किसी सुरक्षित स्थान पर जाकर के विसर्जित कर देना चाहिए, या फिर अगर आपका खेत है तो खेत में खड्डा खोद करके उस सामग्री को गाड़ देना चाहिए, या पीपल के वृक्ष के नीचे खड्डा खोद करके जो सामग्री चढ़ी हुई है, बच गई है, उसे गाड़ देना चाहिए या पानी में विसर्जित कर देना चाहिए। ऐसे स्थान पे कभी ना डालें जहां किसी के पांव लगे या गंदगी हो।
उम्मीद करती हूँ अब आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे कि बची हुई पूजा सामग्री का क्या करना है, धन वर्षा पोटली कैसे बनानी है। एक ही वीडियो में दोनों ही चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। फिर भी कोई प्रश्न रहते कमेंट करना, उत्तर देने की जरूर कोशिश करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।